हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HansRaj study Material में। फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी जानते हैं, खंड शिक्षा अधिकारी के पदों के लिए विज्ञापन आया है और फॉर्म भी तेरह तारीख से भरने शुरू हो चुके हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपने फॉर्म भर भी दिया होगा और जो रह चुके हैं वो जल्दी ही अपना फॉर्म फिल कर ले ताकि आपको बाद में परेशानी ना हो। तो ये जो परीक्षा होने वाली है दो चरणों में होगी, एक प्रारंभिक परीक्षा और उसके बाद इसकी मेंस परीक्षा होगी। तो प्रारंभिक परीक्षा का सिलेबस क्या है वो हम आपको यहाँ बता देते हैं और इसके लिए आज से ही हम अपनी क्लास शुरू भी कर रहे हैं। आप हमारी क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं और इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि सारी क्लासेज के नोटिफिकेशन आपके पास टाइम से पहुँचते रहें। तो सबसे पहले हम देखते हैं जो प्रारंभिक परीक्षा है उसका सिलेबस क्या है। देखिए, प्रारंभिक परीक्षा में 120 प्रश्न आएँगे और जो होंगे 300 अंक के। दो घंटे की परीक्षा होगी और इसमें वन थर्ड निगेटिव मार्किंग भी है। तो इसका सिलेबस है, देखिए इसमें 11 टॉपिक यहाँ दिए हैं। <clears throat> 11 टॉपिक्स में सामान्य विज्ञान, भारत का इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय राज्यतंत्र, अर्थव्यवस्था और संस्कृति, भारतीय कृषि, वाणिज्य और व्यापार, जनसंख्या, पारिस्थितिकी एवं नगरीकरण, विश्व भूगोल तथा भारत का भूगोल और प्राकृतिक संसाधन, अधुनातन राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्वपूर्ण घटनाक्रम, सामान्य बौद्धिक एवं तार्किक क्षमता, उत्तर प्रदेश की शिक्षा, संस्कृति, कृषि, उद्योग, व्यापार एवं रहन-सहन और सामाजिक प्रथाओं के संबंध में विशिष्ट जानकारी और लास्ट में है प्रारंभिक गणित, हाई स्कूल स्तर तक अंकगणित, बीजगणित और रेखा गणित। तो ये ग्यारह टॉपिक है जिनमें से ये रीजनिंग है और यहाँ पर है मैथ। ये दोनों तो आपके काफ़ी हद तक हो भी चुके हैं, बहुत से बच्चे हैं जिनके ये हो जाते हैं। तो ज़्यादा ध्यान हमें कहाँ देने की ज़रूरत होती है, एक तो करंट अफेयर पर होती है और दूसरे होती है भारत का भूगोल, विश्व का भूगोल, भारत का इतिहास और राष्ट्रीय आंदोलन। वैसे सभी टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। 120 क्वेश्चन है, 11 टॉपिक दिए हैं, तो लगभग प्रत्येक टॉपिक से 10 क्वेश्चन के आसपास 10-12 क्वेश्चन बनेंगे। तो हर टॉपिक को आप बराबर लेकर चले तभी आप इस परीक्षा को पास कर पाएँगे। जो परीक्षा प्रारंभिक परीक्षा को पास करेगा वही मुख्य परीक्षा में बैठ पाएगा। तो सबसे पहले जरूरी है आपके लिए इस परीक्षा को पास करना। तो चलिए आज हम जो शुरू कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं टॉपिक थर्ड से भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। सबसे पहले हम यहाँ से लेकर चलेंगे। चलिए शुरू करते हैं हम आज अपनी क्लास को। ये आज हमारी पहली क्लास है जिसे शुरू कर रहे हैं हम भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, ब्रिटिश शासन के विरुद्ध प्रारंभिक विद्रोह। देखिए, जब यहाँ ब्रिटिश शासन हुआ था तो उसके लिए यहाँ पर बहुत सारे विद्रोह हुए हैं। वो विद्रोह क्यों हुए हैं, उनके क्या कारण रहे हैं और कहाँ कहाँ पर कौन कौन से विद्रोह हुए हैं, उन सब के बारे में हम यहाँ पढ़ने वाले हैं। चलिए देखते हैं प्रारंभिक विद्रोह के सामान्य कारण। ये प्रारंभिक विद्रोह शुरू क्यों हुए हैं, इनके कारण क्या रहे हैं? तो इसके लिए सबसे पहला जो प्रमुख कारण है वो है राजनीतिक कारण। राजनीतिक कारण के अंतर्गत क्या आता है? देखिए, सहायक संधि प्रणाली। कुछ सहायक संधियां हुई थी जिनके कारण विद्रोह हुए थे। अलग अलग कारण है तो उसमें सहायक संधि में क्या आता है कि वेलेजली ने भारतीय राज्यों को अंग्रेजी शासन में मिलाने के लिए सहायक प्रणाली, सहायक संधि प्रणाली का प्रयोग किया था और इस प्रणाली ने भारत में अंग्रेजी साम्राज्य के प्रसार में एक मुख्य भूमिका निभाई। इसी कारण भारतीय राज्य अपनी स्वतंत्रता खो बैठे। तो एक तो थी उसमें सहायक प्रणाली, सहायक संधि प्रणाली, जिससे ये दूसरे राज्यों को, जो राज्य थे भारत के, उन्हें अपने शासन में, अपने अक्षेत्र में मिला लेते थे। दूसरा कारण क्या रहा है इसमें, वो रहा है गोद प्रथा की समाप्ति। बहुत से राज्य, राजा ऐसे थे जिनके बच्चे नहीं थे तो वो क्या करते थे, दूसरे बच्चों को गोद ले लेते थे, लेकिन अंग्रेजों ने यहाँ गोद प्रथा को ही समाप्त कर दिया। गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में भारत के कुछ प्रमुख देसी राज्य जैसे कि झांसी, उदयपुर, संबलपुर, नागपुर आदि राजाओं का कोई भी पुत्र नहीं था। प्राचीन भारतीय राज्य व्यवस्था के प्रावधानों के तहत योग्य उत्तराधिकारी के चयन के लिए ये राजा अपने मनोनुकूल किसी बच्चे को गोद ले सकते थे, लेकिन जो डलहौजी ने नई नीति अपनाई थी उसके तहत गोद लेने की इस प्रथा को अमान्य घोषित करके इन देसी राज्यों को कंपनी के शासन अधिकार में ले लिया गया। कंपनी द्वारा शुरू की गई इस नई नीति से सभी राजा असंतुष्ट थे और वे किसी ऐसे अवसर की तलाश में थे जब पुनः अंग्रेजों को दबाकर अपनी रियासत पर वे अपना अधिकार जमा सकें। तीसरा कारण आता है इसमें अवध के साथ विश्वासघात। अठारह में कंपनी द्वारा अवध राज्य पर अधिग्रहण कर लिया गया। इसके पूर्व अवध के नवाबों के साथ झूठी मित्रता करके अंग्रेजों ने उनसे पहले सहायता ली थी, पर जब उनका साम्राज्य बढ़ गया तब उन्होंने अवध को भी अपने साम्राज्य के अधीन कर लिया। इससे जो अवध की जनता थी उनमें अंग्रेजों के प्रति अत्यधिक असंतोष था और वे इसका, इस असंतोष के कारण वहाँ सैनिक उत्तेजित हो गए। नेक्स्ट इसमें आता है बहादुर शाह का अपमान। जो उस समय मुगल सम्राट थे बहादुर शाह ज़फ़र, उनका अपमान भी इसका एक प्रमुख कारण है। देखिए, मुगल साम्राज्य के शासक बहादुर शाह का भी डलहौजी ने घोर अपमान किया था। इन्हें लाल किला खाली करने का आदेश मिला, सिक्कों से उसका नाम हटा दिया गया और उसके पुत्र कोयास को अंग्रेजों द्वारा राजकुमार घोषित कर दिया गया। जबकि राजकुमार कौन बनने थे? वो बनने थे बहादुर शाह के सबसे बड़े पुत्र मिर्जा जवाब बख्श।
अंग्रेज़ी शासन के इस कृत्य से राजपरिवार और जनसाधारण दोनों में ही रोष था। इसीलिए इस क्रांति की शुरुआत के समय बहादुर शाह ने यथाशीघ्र नेतृत्व प्रदान करना स्वीकार कर लिया। नेक्स्ट आता है इसमें, नेक्स्ट कारण इसमें आता है दत्तक प्रथा की समाप्ति। देखिए, लॉर्ड डलहौजी ने गोद प्रथा को समाप्त करने के साथ ही दत्तक पुत्रों से जो उन्हें जागीर प्रदान की गई थी उसे जब्त करने का निश्चय लिया और उनकी जो उन्हें जो पेंशन दी जाती थी उसे भी रुकवा दिया। नाना साहेब स्वर्गीय पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र थे और इनकी पेंशन रोककर अंग्रेजों ने इनसे दुश्मनी मोल ले ली। नेक्स्ट आता है इसमें अफगानिस्तान में अंग्रेजों की पराजय। वर्ष 1841-42 में अफगानिस्तान में अंग्रेजों की को पराजय का सामना करना पड़ा और इस धारणा से उबरने का मौका मिला कि अंग्रेज भी अपराजय है। इससे जो भारत के व्यक्ति थे, जो यहाँ के आम जनता थी, उनके मन में भी ये भावना आई कि हम भी इन इन्हें हरा सकते हैं। भारत के क्रांतिकारियों को इस युद्ध से नई आशा और प्रेरणा मिली कि हम भी अंग्रेजों को अपने देश से निकाल सकते हैं और इसीलिए उन्होंने विद्रोह को शुरू कर दिया। ये तो थे राजनीतिक कारण क्या रहे हैं। अब आता है सामाजिक कारण क्या क्या थे। कंपनी के शासन विस्तार के साथ साथ अंग्रेजों ने भारतीयों के साथ अमानुषिक व्यवहार करना शुरू कर दिया था। काले और गोरे का भेद उभरने लगा था। अंग्रेजों द्वारा भारतीयों को गुलाम समझा जाता था। समाज में अंग्रेजों के प्रति उपेक्षा की भावना बहुत अधिक बढ़ गई थी, क्योंकि उनके रहन सहन, अन्य व्यवहार और उद्योग आविष्कार से भारतीय व्यक्तियों की सामाजिक मान्यताओं में अंतर था। अपने सामाजिक जीवन में वे अंग्रेजों का प्रभाव स्वीकार नहीं करना चाहते थे। अंग्रेजों की खुद को श्रेष्ठ और भारतीयों को हीन समझने की भावना ने भारतीयों को क्रांति करने की प्रेरणा प्रदान की। धार्मिक कारण क्या रहे हैं? भारत में अंग्रेजों ने ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल में भारतीयों पर धार्मिक दृष्टि से भी कुठाराघात किया। इस काल में योग्यता की जगह धर्म को पद का आधार बनाया गया। जो कोई भी भारतीय ईसाई धर्म को अपना लेता था उसकी पदोन्नति कर दी जाती थी, जबकि भारतीय धर्म का पालन करने वालों को अपमानित किया जाता था। इससे भारतीय जनसाधारण के बीच अंग्रेजों के प्रति धार्मिक असहिष्णुता उत्पन्न हो गई। ईसाई धर्म का इतना अधिक प्रचार किया गया कि भारतीयों को यह संदेह होने लगा कि अंग्रेज उनके धर्म का सर्वनाश करना चाहते हैं। इसका परिणाम क्या हुआ? भारतवासी अंग्रेजों को धर्मद्रोही समझकर उन्हें देश से बाहर निकालने का रास्ता ढूँढने लगे और अठारह सौ सत्तावन में जब मौका मिला तब हिंदू और मुसलमानों ने मिलकर अंग्रेजों के विरुद्ध प्रहार किया। आर्थिक कारण इसमें रहे हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत के उद्योग धंधों को नष्ट कर दिया था तथा श्रमिकों से बलपूर्वक अधिक से अधिक श्रम कराकर उन्हें कम पारिश्रमिक दिया जाता था, इन्हें वेतन कम दिया जाता था और इनसे कार्य ज़्यादा लिया जाता था।
इसके अतिरिक्त अकाल, सूखा और बाढ़ की स्थिति में भारतीयों को किसी प्रकार की कोई सहायता नहीं दी जाती थी और उन्हें उनके हाल पर मरने के लिए छोड़ दिया जाता था। जो निम्न वर्गीय कृषक और मजदूर थे, उनकी जो स्थिति भी थी वो भी बहुत दयनीय थी। राजा और नवाबों तक की आर्थिक स्थिति बदहाल हो चुकी थी। भारत से प्राप्त खनिज संसाधन और सस्ते श्रम के बल पर अंग्रेजों ने अपने उद्योग धंधों को विकास के चरम पर पहुँचा दिया, जबकि भारत में किसी नए उद्योग की स्थापना की बात दूर छोटे छोटे जो कुटीर कुटीर उद्योग चल रहे थे, उन्हें भी समाप्त कर दिया गया। इससे भारत के प्रत्येक वर्ग में अंग्रेजों के प्रति अविश्वास की भावना उत्पन्न हुई और वे व्यापक विद्रोह के सूत्रधार बन गई। तो ये तो थे प्रमुख कारण जो विद्रोह के कारण रहे हैं। कुछ राजनीतिक कारण थे इसमें, कुछ धार्मिक कारण, कुछ आर्थिक थे और कुछ सामाजिक थे। अब आगे हम उन विद्रोह के बारे में पढ़ेंगे, कुछ प्रमुख विद्रोह कौन कौन से और किस स्थान पर हुए हैं। सबसे पहले हम अठारह सौ सत्तावन से पहले जो विद्रोह है, हुए हैं उन्हें पढ़ लेते हैं कौन कौन से थे। इसमें सबसे पहले जो है यहाँ पर ये है चेरो विद्रोह। ये कहाँ पर हुआ है? बिहार में हुआ है। देख, किसी भी विद्रोह के बारे में इतना जानना आवश्यक है कि वो कहाँ पर हुआ है, उसका नेतृत्व किसने किया है और किस कारण से वो विद्रोह उत्पन्न हुआ था। तो चेरो विद्रोह बिहार में हुआ था। ये बिहार के पलामू जिले में स्थानीय राजा और कंपनी के द्वारा जब जागीरदारों से जमीन छीन छीनी जाने लगी, जागीरदारों को ही चेरो कहा जाता है, इसीलिए इसे चेरो विद्रोह कहा गया है। तो जब इनसे जमीन छीनी जाने लगी तब वहाँ के जागीरदारों ने राजा एवं कंपनी के विरुद्ध विद्रोह शुरू कर दिया। ये विद्रोह 1800 में शुरू हुआ और 1802 तक चला। तो ये तीन साल ही चला, 1800 से 1802 तक। इसका नेतृत्व किसने किया है? वो किया था नेतृत्व भूषण सिंह नामक जमींदार ने। नेक्स्ट विद्रोह आता है फकीर विद्रोह। ये कहाँ पर हुआ है? ये बंगाल का विद्रोह है। ये आंदोलन 18वीं सदी के शुरू में हुआ था, लेकिन 19वीं सदी के प्रारंभिक वर्षों तक ये चलता रहा। इसका नेतृत्व किया था फकीर नेता मजनूम शाह ने। फकीर बंगाल के घुमंतु धार्मिक मुसलमानों का एक समूह था। बंगाल के विलय के उपरांत सत्रह सौ छिहत्तर सतहत्तर में मजनूम शाह के नेतृत्व में फकीरों ने अंग्रेजी शासन की उपेक्षा करते हुए स्थानीय जमींदारों और किसानों से धन वसूलना शुरू किया। मजनूम शाह की मृत्यु के पश्चात आंदोलन की बागडोर संभाली चिराग अली शाह ने। राजपूत, पठान और सेना के भूतपूर्व सैनिकों ने आंदोलन को सहयोग प्रदान किया। चिराग अली शाह के नेतृत्व में आंदोलन और तीव्र हो गया तथा इसका प्रसार उत्तरी बंगाल के जिलों में भी हो गया। भवानी पाठक और एक महिला थी देवी चौधरानी, ये इस आंदोलन के दो प्रमुख हिंदू नेता रहे हैं। कालांतर में इस आंदोलन के समर्थकों ने हिंसक गतिविधियां प्रारंभ कर दी तथा अंग्रेजों के स्वामित्व वाले ठिकानों को अपनी गतिविधियों का मुख्य केंद्र बनाया गया।
उन्होंने अंग्रेज़ी फैक्ट्रियों तथा सैनिक साजो सामान के केंद्रों पर अपनी डकैतियाँ डाली और इस कारण फकीरों और अंग्रेज़ों के मध्य अनेक झड़प हुई। 19वीं शताब्दी के प्रारंभिक वर्षों तक अंग्रेज़ी सेनाओं ने आंदोलन को कठोरतापूर्वक दबा दिया था। नेक्स्ट आंदोलन आता है संन्यासी विद्रोह। संन्यासी विद्रोह हुआ था बंगाल में। ये आंदोलन 1770 से शुरू हुआ, लेकिन 19वीं शताब्दी के दूसरे दशक 1820 तक चलता रहा। इस विद्रोह का प्रमुख कारण था तीर्थ यात्रियों द्वारा तीर्थ स्थानों पर यात्रा करने पर प्रतिबंध लगाए जाना। संन्यासी मुख्यतः हिंदू, नागा और गिरी के सशस्त्र संन्यासी थे, जो कभी मराठों, राजपूतों तथा बंगाल और अवध के नवाबों की सेनाओं में सैनिक थे। 1770 में बंगाल के भयानक दुर्भिक्ष ने यहाँ के निवासियों को त्रस्त कर दिया था। इसके पश्चात सन्यासियों ने अंग्रेज़ों के विरुद्ध विद्रोह शुरू कर दिया। उन्होंने बलपूर्वक धन वसूला तथा अंग्रेज़ी फैक्ट्रियों पर भी लूटपाट की। अंग्रेज़ों ने आंदोलनकारियों से निपटने के लिए दमन का सहारा लिया तथा 1820 तक आंदोलन को कुचल दिया। इस संन्यासी विद्रोह का उल्लेख वंदे मातरम के रचयिता बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने अपने उपन्यास आनंद मठ में भी किया है। नेक्स्ट विद्रोह आता है कूका विद्रोह। ये पंजाब का एक प्रसिद्ध विद्रोह था। इस आंदोलन की शुरुआत जवाहरमल भगत, सियान साहिब एवं उनके शिष्य बालक सिंह ने पश्चिमी पंजाब में की थी। उन्होंने हाजरो नामक स्थान को अपना मुख्यालय बनाया। इस आंदोलन का उद्देश्य सिख धर्म में प्रचलित बुराइयों एवं अंधविश्वासों को दूर करके धर्म को शुद्ध बनाना था। इसके अन्य सिद्धांतों में जातीय भेदभाव का उन्मूलन, सिखों को समानता का अधिकार प्रदान करना, मांस, मदिरा और अन्य नशीली वस्तुओं से के सेवन से परहेज, अंतर्जातीय विवाह को प्रोत्साहन तथा महिलाओं में पर्दा प्रथा को दूर करना आदि प्रमुख थे। प्रारंभ में कोका आंदोलन एक धार्मिक सुधार आंदोलन था, लेकिन अंग्रेज़ों द्वारा पंजाब में हस्तगत कर लेने के पश्चात ये एक राजनीतिक आंदोलन बन गया। कूका आंदोलन के राजनीतिक स्वरूप अख्तियार करने पर अंग्रेज़ चिंतित हो गए तथा इसके दमन के प्रयास करने लगे। फलतः कूका आंदोलन के समर्थकों और अंग्रेज़ों में टकराव हुआ। अंग्रेज़ों ने आंदोलन को कुचलने पर के जोरदार उपाय किए और अठारह में आंदोलन के एक प्रमुख नेता राम सिंह को रंगून निर्वासित कर दिया, जहाँ पर अठारह में उनकी मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट विद्रोह आता है सामंतवादी विद्रोह। ये विद्रोह 1844 में हुआ था। इसके नेतृत्व एक मराठा सरदार फोन सावंत ने किया था। सावंत ने कुछ सरदारों तथा देसाइयों की सहायता से कुछ किलों पर अधिकार कर लिया। बाद में अंग्रेज़ सेनाओं ने मुठभेड़ के पश्चात विद्रोहियों को परास्त कर दिया तथा उन्हें किले से बाहर खदेड़ दिया। कई विद्रोही गोवा भाग गए तथा बचे हुए विद्रोहियों को पकड़कर उन पर राजद्रोह का मुकदमा चलाया और उन्हें कड़ी सजा दी गई।
नेक्स्ट आता है पाड्यगारों का विद्रोह। ये दक्षिण भारत में हुआ था। दक्षिण भारत में अंग्रेजों के विरुद्ध हुए विद्रोह में ये विद्रोह सबसे बड़ा था, जिसमें दक्षिण के पाड्यगारों, पाड्यगार थे किलों के अधिपति, ने कंपनी की अधीनता स्वीकार करने से इनकार कर दिया और उन्हें मालगुजारी देना भी बंद कर दिया। ये विद्रोह 1801 से 1805 तक चला। इस विद्रोह का नेतृत्व किया था कट्टबोम नायकन नामक पाड्यकार ने, जिसे अंग्रेजों ने पकड़े जाने पर फांसी दे दी थी। नेक्स्ट है वेलोर का सिपाही विद्रोह। वेलोर का सिपाही ये वेलोर में हुआ था। 1806 में ईस्ट इंडिया कंपनी के भारतीय सिपाहियों ने वेलोर में विद्रोह शुरू कर दिया, जिसमें अंग्रेज अधिकारी सिपाहियों की हिंसा के शिकार हुए। इस विद्रोह में टीपू सुल्तान के वंशजों ने सिपाहियों का साथ दिया था, जो कि वेलोर के दुर्ग में कंपनी द्वारा नजरबंद थे। विद्रोहियों ने दुर्ग पर मैसूर राज्य के राजचिन्ह युक्त झंडे को भी फहरा दिया, पर 1806 के अंत तक इस विद्रोह पर पूरी तरह से काबू पा लिया गया था। नेक्स्ट आता है नायक विद्रोह। ये बंगाल का एक प्रमुख विद्रोह है। बंगाल में मेदिनीपुर जिले में यह हुआ था। ये विद्रोह उन रैयत रैयतों अर्थात नायकों ने किया था जिन पर कंपनी बढ़ी हुई दर से लगान चुकाने के लिए दबाव बना रही थी। 1806 में कंपनी ने इन नायकों की जमीन जब्त भी कर ली थी। नायकों ने इसके विरोध में कंपनी के खिलाफ छापामार युद्ध शुरू कर दिया, जो कि 1816 तक चला। इस विद्रोह का नेतृत्व अचल सिंह नामक एक व्यक्ति ने किया था, जिसने नायकों को सैनिक प्रशिक्षण देकर एक कुशल पलटन तैयार की थी। नेक्स्ट है त्रावणकोर का विद्रोह। ये त्रावणकोर एक स्थान है जहाँ पर हुआ था। त्रावणकोर में वहाँ के दीवान वेलु थम्पी ने कंपनी की बढ़ती जातियों के खिलाफ एक सशक्त विद्रोह शुरू किया, जिसके लगभग एक वर्ष तक त्रावणकोर पर कंपनी का अधिकार समाप्त प्राय रहा। वेलु थम्पनी वेलु थम्पी ने 1808 में फ्रांस और अमेरिका से भी अंग्रेजों के विरुद्ध सहायता के लिए संपर्क किया। इन्होंने स्थानीय शासकों से भी सहयोग मांगा, लेकिन किसी ने भी इन्हें सहयोग प्रदान नहीं किया। अंत में 1809 में कंपनी की सेना के बहुत बढ़ जाने पर वेलु थम्पी थम्पी ने आत्महत्या कर ली, लेकिन इन्होंने आत्मसमर्पण नहीं किया था। नेक्स्ट है बरेली का विद्रोह। 1816 में बरेली के लोगों ने स्थानीय अंग्रेज अधिकारियों की जातियों के खिलाफ हिंसक विद्रोह कर दिया, जिसमें दोनों पक्षों के सैकड़ों लोग हताहत हुए। इस विद्रोह का तात्कालिक कारण था कि अंग्रेजों ने स्थानीय लोगों पर चौकीदार टैक्स आरोपित कर उसकी सख्ती से वसूली शुरू कर दी थी। इस विद्रोह में लोगों का नेतृत्व मुफ्ती मोहम्मद एवाज नामक व्यक्ति ने किया था। नेक्स्ट है अलीगढ़ का विद्रोह। आगरा प्रांत के अंतर्गत अलीगढ़ के किसान, जमींदार और सैनिक ईस्ट इंडिया कंपनी की प्रशासनिक फेरबदल से असंतुष्ट थे। इसलिए जब कंपनी ने मालगुजारी बढ़ाने का निर्णय किया, तब उनका असंतोष विद्रोह के रूप में फूट पड़ा। यह विद्रोह हुआ था 1817 में और इसके नेता थे हाथरस के तालुकेदार दयाराम और मुरसान के तालुकेदार भगवंत सिंह।
नेक्स्ट है उड़ीसा के पायकों का विद्रोह। अन्य रियासतों की तरह अंग्रेज़ों ने उड़ीसा में भी भूमि कर में वृद्धि कर दी थी और वे इसकी वसूली भी बड़ी सख्ती से कर रहे थे। इस अत्याचार से हज़ारों किसान खेतों को छोड़कर जंगल भागने लगे, परंतु स्थानीय पायकों ने मुगलों और मराठों के विरुद्ध मोर्चा ले चुके थे। अंग्रेज़ों का प्रभावी प्रतिरोध किया और खुर्दा जैसे स्थानों पर उन्हें करारी मात दी। इस विद्रोह में पायकों का नेतृत्व किया था जगबंधु ने। यह विद्रोह 1817 में शुरू हुआ, जो 1818 में आकर शिथिल पड़ गया। ये कमज़ोर हो गया था 1818 में आकर। यद्यपि जगतबंधु 1821 तक अंग्रेज़ों का प्रतिकार करता रहा। नेक्स्ट है कित्तूर का विद्रोह। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के बाद अंग्रेज़ों ने कित्तूर को स्वतंत्र राज्य मान लिया था। 1824 में उत्तराधिकार के प्रश्न पर अंग्रेज़ों का कित्तूर राज्य से विरोध हो गया। जब उन्होंने अंतिम शासक शिवलिंग रुद्र के उत्तराधिकारी के उत्तराधिकारी को वास्तविक मानने से इनकार कर दिया। ऐसे में महारानी चेन्नम्मा ने अंग्रेज़ों के विरुद्ध विद्रोह किया, पर 1824 के अंत तक अंग्रेज़ों ने इसे दबा दिया था। उन अठारह में रायप्पा के नेतृत्व में कित्तूर में एक बार फिर विद्रोह हुआ, लेकिन उसे भी उसी वर्ष दबा दिया गया। नेक्स्ट है रामोसी विद्रोह, ये पूना में हुआ था। पूना के रामोसी रामोसी कौन थे? ये मराठा युगीन पुलिस थे। अंग्रेज़ों के शासनकाल में बेकार हो गए थे। उनके पास जो ज़मीन बची थी, उस पर अंग्रेज़ों ने लगान बहुत बढ़ा दिया था। ऐसे में रामोसियों ने 1822 में चित्तूर चित्तूर सिंह के नेतृत्व में विद्रोह कर दिया और अंग्रेज़ों पर हमले शुरू कर दिए। इस विद्रोह को दबाकर दबा दिया गया और 1826 में फिर से उमाजी के नेतृत्व में रामोसियों ने विद्रोह शुरू कर दिया। इस बार अठारह तक रामोसियों ने अंग्रेज़ों से मोर्चा लिया। नेक्स्ट है अहोम विद्रोह, ये असम में हुआ था। 1824 में बर्मा युद्ध के बाद अंग्रेज़ों ने उत्तरी असम पर अधिकार कर लिया। असम के अहोम वंश के उत्तराधिकारियों ने इसे नापसंद किया और ईस्ट इंडिया कंपनी से असम छोड़कर जाने को कहा। कंपनी द्वारा न मानने पर 1828 से 1830 तक गदाधर सिंह सिंह के नेतृत्व में असमियों ने कंपनी के विरुद्ध विद्रोह किया, लेकिन ये विद्रोह सफल नहीं रहा। गदाधर सिंह को निर्वासित कर दिए जाने के बाद 1830 में असमियों ने कुमार रूपचंद के नेतृत्व में विद्रोह किया, पर यह दूसरा विद्रोह भी असफल रहा। नेक्स्ट आता है विशाखापत्तनम का विद्रोह। मद्रास प्रेसिडेंसी के अंतर्गत विशाखापत्तनम ज़िले में विद्रोहियों की एक लंबी श्रृंखला थी। पालकोंडा के जमींदार विजयराम राजे ने सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ छियानवे के बीच अंग्रेज़ों के साथ कई छिटपुट लड़ाइयाँ लड़ी। अठारह से 21 के बीच फिर से पोलकोंडा के जमींदार ने राजस्व वसूली के प्रश्न पर विद्रोह किया।
1830 में विशाखापत्तनम के जमींदार वीरभद्र राजे ने पेंशन के सवाल पर अंग्रेज़ों के खिलाफ विद्रोह किया और 1832 से 34 में विशाखापत्तनम में ही एक अन्य जमींदार जगन्नाथ राजे ने उत्तराधिकार विवाद में अंग्रेज़ों के हस्तक्षेप की वजह से विद्रोह किया। नेक्स्ट है कुर्ग का विद्रोह, ये भी दक्षिण भारत में हुआ था। दक्षिण भारत में 1833-34 में कुर्ग वासियों द्वारा अंग्रेज़ों के विरुद्ध लड़ी गई लड़ाई संगठित नागरिक विद्रोह की मिसाल है। यदि वहाँ के राजा वीर राजा ने जनता की तरह ही बहादुरी दिखाई होती तो अंग्रेज़ों को निर्णायक हार का सामना करना पड़ता, परंतु ऐसा नहीं हुआ और उसके आत्मसमर्पण के बाद कुर्ग मई 1834 में ब्रिटिश राज्य में मिला लिया गया। नेक्स्ट है गुमसुर का विद्रोह। ये 1800 से 1805 के बीच हुए गंजाम विद्रोह का नेतृत्व जिस श्री श्रीकर भंज ने किया था, उसी के पुत्र धनंजय ने 1835 में गुमसुर की जमींदारी में लगान के बकाये के प्रश्न पर विद्रोह किया था। 1835 के अंत में धनंजय की मृत्यु के बाद आम जनता ने इस विद्रोह को जारी रखा और फरवरी अठारह में अंग्रेज़ों ने इसे बुरी तरह से दबा दिया था। नेक्स्ट आता है वहाबी आंदोलन। ये भी, ये बरेली में हुआ था। वहाबी आंदोलन भारत में शुरू किया गया बरेली के सैयद अहमद बरेलवी ने। वैसे तो इस आंदोलन का लक्ष्य इस्लाम में सुधार करना था, लेकिन भारत में इसका लक्ष्य अंग्रेज़ अंग्रेज़ों एवं शोषक वर्ग के अन्य लोगों का विरोध करना हो गया। पटना इस आंदोलन का मुख्य केंद्र था। यद्यपि इसका प्रसार संपूर्ण भारत में हो गया था। यह आंदोलन 1830 में शुरू हुआ और अठारह तक इसने अंग्रेज़ी सत्ता को परेशान किया। अठारह में बरेलवी की मृत्यु के बाद बिहार में एनायत अली और विलायत विलायत अली तथा बंगाल में तीतू मीर और दूदू मियाँ ने नेतृत्व किया। अंतिम चरण में इस आंदोलन का प्रमुख केंद्र पश्चिमोत्तर भारत हो गया था। नेक्स्ट है फराजी आंदोलन। ये बंगाल में था। यह आंदोलन बंगाल के फरीदपुर ज़िले में आरंभ हुआ। इस आंदोलन का भी मुख्य उद्देश्य इस्लाम में सुधार करना ही था, पर यह वहाबिया आंदोलन का विरोधी था। जो वहाबी थे उनका विरोधी था। बंगाल में कालांतर में इस आंदोलन ने अंग्रेज़ों के विरोध का रुख अपना लिया। शरीयतुल्लाह और उसके पुत्र मोहम्मद मोहसिन दूदू मियाँ ने बंगाल के गरीब किसानों के बीच काफ़ी लोकप्रियता हासिल की और उनके बल पर एक सशक्त और प्रभावी आंदोलन चलाया गया। नेक्स्ट आता है संबलपुर का विद्रोह। संबलपुर में उत्तराधिकार के प्रश्न पर अंग्रेज़ों के हस्तक्षेप के विरोध में कई चरणों में गोंडों ने विद्रोह किया। ये एक जनजाति है। पहला विद्रोह 1833 में हुआ, पर इसे शीघ्र ही दबा दिया गया। अठारह में सुरेंद्र साई के नेतृत्व में एक बार फिर विद्रोह हुआ, जिस कारण नए भूमि बंदोबस्त के द्वारा राजस्व में अंग्रेज़ों द्वारा वृद्धि कर, कर देना था। ये विद्रोह काफ़ी लंबे समय तक चलता रहा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय संबलपुर में सुरेंद्र साई ने मोर्चा संभाला, जिसमें अन्य जमींदारों ने भी उसका साथ दिया।
अठारह में सुरेंद्र साई द्वारा आत्मसमर्पण कर देने के बाद ये विद्रोह कमज़ोर पड़ गया। नेक्स्ट है कोलिय विद्रोह। ये कच्छ में हुआ था। कोलिय मध्यकालीन भारत में दुर्गों के सैनिक के रूप में काम किया करते थे। अंग्रेज़ों का शासन स्थापित हो जाने के बाद दुर्गों का महत्व नहीं रहा और उन्हें तोड़ दिया गया। ऐसे में ये बेकार हो गए और ये यत्र विद्रोह के झुंड बुलंद करते रहे। 1824 के अंत में पश्चिमी घाट एवं कच्छ के सीमावर्ती भागों में भागों के कोलियों ने विद्रोह किया, जिसे 1825 में दबा दिया गया। अठारह में पूना के आसपास के कोलियों ने विद्रोह शुरू किया, जो कि 1850 में तक चला। विभिन्न चरणों में भावसरे चिम चिमनाजी यादव, नाना दरबारे, रघु भंगारिया, बापू भंगारिया आदि ने इस विद्रोह का नेतृत्व किया। इस विद्रोह को रामोसियों ने भी सहयोग दिया था। नेक्स्ट आता है गडकरी विद्रोह। गडकरी भी मराठा क्षेत्र के दुर्ग में सैनिकों के रूप में काम किया करते थे, जिसके बदले इन्हें कर मुक्त ज़मीन मिला करती थी। अंग्रेज़ों का शासन हो जाने के बाद ये बेकार तो हो ही गए थे, इनकी ज़मीनों पर भी कर आरोपित कर दिया गया। इसके विरोध में गडकारियों ने गडकरियों ने 1844 तक विद्रोह किया। सामानगढ़, कोला, कोलग्यापुर आदि इस विद्रोह के प्रमुख केंद्र थे। बाबाजी अहिरेकर इस विद्रोह के प्रमुख नेताओं में थे। नेक्स्ट आता है बुंदेला विद्रोह। ये 1835 में अंग्रेज़ों ने उत्तर पश्चिमी प्रांत नामक एक नया प्रांत बनाया था, जिसमें मराठों से छीने गए आधुनिक मध्य प्रदेश के दो ज़िले भी मिलाए गए थे। वे ज़िले थे सागर और दमोह। इस प्रांत में बर्ड कमीशन के बर्ड कमीशन के प्रतिवेदन पर महलवारी बंदोबस्त किया गया था, जिसमें 20 वर्षों के लिए लगान का निर्धारण बढ़ी हुई दर पर किया गया। इससे यहाँ के जमींदार नाराज़ हुए और जब उनसे लगान ज़बरदस्ती वसूल किया जाने लगा तो सागर के दो जमींदारों, जवाहर सिंह और मधुकर शाह ने 1842 में विद्रोह का उत्पाद मचाना शुरू किया। अठारह तक इस विद्रोह पर काबू पा लिया गया और लगान भी 10 परसेंट कम कर दिया गया था। अब आते हैं, ये तो थे अब तक हमने जो पढ़े अठारह से पहले के विद्रोह। अब हम अठारह का जो एक प्रमुख विद्रोह हुआ था, उसके बारे में पढ़ते हैं। आधुनिक भारत के इतिहास में अठारह अपना विशिष्ट महत्व रखता है, क्योंकि इसी वर्ष से भारतीय स्वाधीनता संग्राम की शुरुआत मानी जाती है।
तो ये अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह क्यों हुआ था, इसके कारण क्या रहे हैं वो देख लेते हैं। तात्कालिक कारण क्या थे इसके? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के तात्कालिक कारण थे सैनिक। कंपनी ने भारतीयों के प्रति जो भेदभाव की नीति रखी थी, उसका सर्वाधिक स्पष्ट रूप सेना में था। कारण, उसी में भारतीयों के रोजगार मिलने की सर्वाधिक संभावना थी, परंतु भारतीय सैनिकों के साथ बड़ा ही बुरा बर्ताव होता था। इस कारण हम पहले भी देखते हैं कि सत्रह सौ पैंसठ से बंगाल में, 1806 में वेल्लूर में, 1824 में बैरकपुर में और अन्यत्र भी सेना में विद्रोह होते रहे हैं। कितनी भी योग्यता या बहादुरी दिखाने पर भारतीयों को जमादार से ऊंचा पदोन्नति नहीं मिलती थी। भारतीय सैनिकों के वेतन, भत्ते आदि भी अंग्रेजों की तुलना में बहुत कम थे। साथ ही खान पान, रहन सहन और व्यवहार में भी भारतीयों के साथ भेदभाव बढ़ता जाता था। सेना में भी पादरी ईसाई धर्म के प्रचार के लिए आते रहते थे। फिर कंपनी की नीति से जिस प्रकार भारतीय कृषि अर्थव्यवस्था को प्रभावित हो रही थी, उससे सैनिकों पर भी असर पड़ता था, क्योंकि उस समय के सैनिकों की आय इतनी नहीं थी कि उनसे पूरे परिवार के लोगों का पेट भर सके, अर्थात कृषि ही उनकी आवश्यकताओं को पूरा करती थी। वस्तुतः सैनिक भी वर्दीधारी किसान ही थे, जिन पर लगान का समान बोझ पड़ता था। इतना तक तो भारतीय सैनिकों ने बर्दाश्त किया, लेकिन जब उनकी धार्मिक भावना पर चोट की गई तब उन्होंने विद्रोह कर दिया। लॉर्ड कैनिंग के समय अठारह सौ छप्पन में the general service enlistment act के अनुसार ये घोषणा की गई कि भारतीय सैनिकों को युद्ध के लिए समुद्र पार भेजकर विदेश भी, समुद्र पार करके विदेश भी जाना होगा। भारतीय समुद्र यात्रा को पाप समझते थे। वे इसका विरोध तो कर ही रहे थे कि कंपनी की सेना में एक नई इनफील्ड नामक राइफल राइफल आई, जिसमें गोली लगाने से पहले कारतूस को मुंह से खोलना पड़ता था और कारतूस में चर्बी चढ़ी होती थी। कतिपय उदाहरणों में गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग वहां पर किया जाता था। सैनिकों को जैसे ही इस बात का पता चल चला, उनका क्षोभ सीमा से पार कर गया। सबसे पहले बैरकपुर छावनी में मंगल पांडे ने 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को इसी कारतूस का प्रयोग करने का विरोध किया। तो सबसे पहले विरोध जो किया था वो किया था मंगल पांडे ने बैरकपुर से 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को। उसने काफ़ी उत्पात मचाया। 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को उसे फांसी दे दी गई। 6 मई को सैनिकों ने फिर विरोध किया। अब कंपनी ने भारतीय सैनिकों का रुख देखते हुए उनके शस्त्र जब्त करना शुरू कर दिया। सैनिकों को सजा दी जाने लगी और उन्हें बड़ी संख्या में कैद किया जाने लगा। अंत में 10 मई अठारह सौ सत्तावन को सैनिकों ने व्यापक स्तर पर विद्रोह की घोषणा कर दी और क्रांति की शुरुआत हो गई। तो ये तो था उसका तत्कालिक कारण अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का। आगे देखते हैं क्रांति का संगठन, उद्देश्य और समय क्या था।
संगठन, सबसे पहले संगठन देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संबंध में ये कहा जाता है कि इसमें संगठन का अभाव था। इस क्रांति के लिए उद्देश्य निश्चित समय, प्रचार की तैयारी, एकता, नेतृत्व आदि संगठन के सभी आवश्यक तत्वों का दर्शन होता है। क्रांति का संदेश नगरों से लेकर गांवों तक संप्रेषित किया गया था। संवाद प्रेषण के लिए कमल आदि प्रतीकों का प्रयोग किया गया था। उद्देश्य क्या था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का उद्देश्य निश्चित और स्पष्ट था, अंग्रेजों को देश से निकालना और भारत को स्वाधीन कराना क्रांतिकारियों का अंतिम लक्ष्य था। यह कहना कि इस क्रांति में भाग लेने वाले सैनिकों, जमींदारों या छोटे मोटे शासकों के निजी हित थे, क्रांति के महत्व को कम करने की कोशिश है। वस्तुतः यह विद्रोह एकता पर आधारित और अंग्रेजी हुकूमत के विद्रोह विरुद्ध था। समय, इसका समय क्या था? संपूर्ण देश में क्रांति की शुरुआत एक ही समय निर्धारित किया गया था और वो समय था 31 मई अठारह सौ सत्तावन का दिन। जेसी विल्सन ने इस तथ्य को स्वीकार किया था और कहा था कि प्राप्य प्रमाणों से मुझे पूर्ण विश्वास हो चुका है कि एक साथ विद्रोह करने के लिए 31 मई अठारह सौ सत्तावन का दिन चुना गया था। यह संभव है कि कुछ क्षेत्रों में विद्रोह का सूत्रपात निश्चित समय के बाद हुआ, किंतु इस आधार पर यह आक्षेप नहीं किया जा सकता कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के सूत्रपात के लिए कोई निश्चित समय निर्धारित नहीं किया गया था। क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का सूत्रपात मेरठ छावनी के स्वतंत्रता प्रेमी सैनिक मंगल पांडे ने किया था। उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को नए कारतूसों के प्रयोग के विरुद्ध मंगल पांडे ने आवाज उठाई। अंग्रेजी सरकार ने भारतीय सेना के उपयोग के लिए जिन नए कारतूसों को उपलब्ध कराया था उनमें सुअर और गाय की चर्बी का प्रयोग किया जाता था। छावनी के भीतर मंगल पांडे को पकड़ने के लिए जो अधिकारी आगे बढ़े, मंगल पांडे ने उन्हें मौत, मौत के घाट उतार दिया। इसीलिए 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी की सजा दी गई थी। जब उन्हें फांसी की सजा की खबर सुनी तो संपूर्ण देश में क्रांति का माहौल स्थापित हो गया। 6 मई अठारह सौ सत्तावन को भारतीय सैनिकों ने फिर नए कारतूसों का प्रयोग करने का विरोध किया। विरोध करने वाले सैनिकों को 10 वर्षों की कैद की सजा दी गई। उनसे हथियार छीन लिए गए। हथियार छीने जाने के को मेरठ में पुरुषों के साथ महिलाओं ने भी अपमान का विषय समझा। ऐसी स्थिति में सैनिकों के लिए अंग्रेजों से बदला लेना उनका परम कर्तव्य हो गया। मेरठ के सैनिकों ने 10 मई अठारह सौ सत्तावन को ही जेल खानों को तोड़ना, भारतीय सैनिकों को मुक्त करना और अंग्रेजों को मारना शुरू कर दिया। तो ये जो 31 मई का समय रखा गया था उससे पहले ही ये शुरू हो गया था। मेरठ में मिली सफलता से उत्साहित सैनिक दिल्ली की ओर बढ़े। दिल्ली आकर उन्होंने दिल्ली आकर क्रांतिकारी सैनिकों ने कर्नल रिप्ले की हत्या कर दी और दिल्ली पर अपना अधिकार जमा लिया। इसी समय अलीगढ़, इटावा, आजमगढ़, गोरखपुर और बुलंदशहर में भी स्वतंत्रता की घोषणा की जा चुकी थी। इसके बाद आता है एकता का प्रदर्शन।
अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में हिंदू और मुस्लिमों ने एक साथ मिलकर भाग लिया था। क्रांति का मसौदा तैयार करने से लेकर सारे कार्य इन सबने एक दूसरे के साथ पूरे किए। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान अंग्रेज़ों के विरोध में हिंदू और मुसलमानों के बीच वैसी एकता फिर कभी भी दिखाई नहीं पड़ी। इसका प्रमुख कारण था अंग्रेज़ों ने फूट डालो और राज करो की नीति को हिंदू और मुसलमानों को तोड़ने में लागू नहीं किया था। फिर अंग्रेज़ी सरकार ने जिस नए कारतूस को भारतीय सैनिकों के प्रयोग के लिए दिया था, उसमें गाय और सुअर की चर्बी का उपयोग किया गया था। इससे दोनों के धर्मों के सैनिकों ने अंग्रेज़ी सरकार का विरोध किया था। इसके बाद आता है क्रांति का दमन। इस क्रांति का दमन कैसे किया गया, इसे हम इसके नेक्स्ट पार्ट में लेकर आएँगे। आगे हम इसके दमन और इसकी प्रमुख जगहों पर किस किस ने नेतृत्व किया था, इन सब के बारे में हम इसके नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। आज के लिए बस इतना ही। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये सीरीज पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और हमें कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं हम इसके नेक्स्ट पार्ट में।